हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Peplum Short Jacket और इसे हम कॉलर वाली बनाएंगे और 34 साइज़ की बनाएंगे। तो अभी तक आपने मेरे दूसरे चैनल Surti Arts 2.0 को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर फैब्रिक हमने 1 मीटर लिया है और साइड का जो प्लेन फैब्रिक था वो मैंने इस तरीके से निकाल दिया है। अब जो हमारी jacket है उसकी जो टोटल लेंथ है वो है 20.5 इंच। तो अपर पार्ट जो है वो हम 13.5 इंच का रखेंगे। 1 इंच इसमें प्लस कर लिया है मार्जिन के लिए, तो 14.5 इंच लिया है। और कॉलर वाली बना रहे हैं तो यहाँ पे कॉलर शोल्डर का हाफ लेना है हमें, तो 7 इंच लेना है। आर्महोल लेंगे हम 6.5 इंच। चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है तो 34 का फोर्थ पार्ट होगा 8.5 इंच और 1.5 इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए। वेस्ट जो है वो है हमारी 28 इंच की, तो यहाँ पर उसका फोर्थ पार्ट लेना है 7 इंच और 1.5 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। साइड से हम लाइन को ड्रॉ करेंगे। 1 इंच से आर्महोल की साइड पर गोलाई देनी है। तो ये हमने जो हमारी jacket है उसके बैक पार्ट की मार्किंग करते हुए इसे हमें कट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर ये जो हमारा फैब्रिक है उसकी एम्ब्रॉयडरी दी हुई है, वो देखिए जिसमें केरी टाइप की बनी है, तो दोनों साइड बनी है, तो हम इसे किसी भी साइड से कट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान देना है कि आपका जो फैब्रिक है उसमें डिज़ाइन किस तरीके से दी हुई है, उसी के अकॉर्डिंग आपको फिर जो भी आप blouse या jacket बना रहे हैं उसको आपको कट करना है। दूसरा पार्ट हम यहाँ से निकालेंगे, यहाँ से ये ओपन है, फ्रंट में हम इसे ओपन रखेंगे। तो यहाँ पर अब हम फ्रंट पार्ट है तो शोल्डर का हम, अ, 1 इंच माइनस करेंगे। तो जैसे शोल्डर लिया था हमने 7 इंच, तो यहाँ पर हमें 6 इंच लेना है, ये देखिए इस तरीके से। और आर्म होल लेना है 6.5 इंच, क्योंकि हम फ्रंट से इसे थोड़ा सा ओपन रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने फोल्ड करने के लिए इसे ले लिया है, तो मैंने यहाँ पर 8 इंच पे मार्किंग की और फिर हमने 1.5 इंच पर मार्जिन लिया है, क्योंकि हम साइड से यहाँ पर जो हमने ओपन साइड है वहाँ से हम इसे फोल्ड करेंगे ना, तो इसलिए हमने यहाँ पर इसको 8 इंच लिया है। और वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है और यहाँ पे हमें, अ, 1.5 इंच मार्जिन के लिए लेना है। साइड से इस तरीके लाइन को ड्रॉ किया, 1 इंच से आर्म होल के साइड पर गोलाई देनी है। तो फ्रंट पार्ट है तो हमें थोड़ी ज़्यादा गोलाई देनी है इसमें और इसे हमें कट करना है। तो फ्रंट और बैक पार्ट हमने कट कर लिए हैं। हाफ इंच हमें शोल्डर को डाउन कर लेना है, क्योंकि हम इसे कॉलर में बनाएंगे। तो फ्रंट और बैक पार्ट दोनों में ही हमें शोल्डर को डाउन करना है।
अब jacket का जो नीचे वाला पार्ट है वो हम कट करेंगे। तो टोटल लेंथ हमारी 22 इंच थी और अपर पार्ट हमने 13.5 इंच का लिया था। तो यहाँ पे अब हमें मार्किंग करनी है तो मैं मार्किंग करूँगी यहाँ पर 8 इंच की। तो 8 इंच पर हमें यहाँ पे मार्किंग कर लेनी है। यहाँ से हमने इसे कट कर लिया है 8 इंच पर। अब ये वाला पार्ट हमें इस तरीके से इसके ऊपर रखना है और इसे कट कर लेना है। तो इस तरह से हम इसकी थ्री लेयर कट करेंगे और फिर जो हमारा फैब्रिक बचेगा उसमें से हमें कॉलर निकाल लेनी है। तो कटिंग हमारी हो गई है, stitching करेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये हमारा बैक पार्ट है। तो इसकी जो यहाँ पर नेक की विड्थ है वो हम रखेंगे 2.75 इंच और यहाँ पर इसकी जो लेंथ है वो वन इंच रखी है क्योंकि हम इसमें कॉलर लगाएँगे। तो हमें यहाँ पर इस तरीके से वन इंच की गुलाई देते हुए कट कर लिया है और ये हमारा फ्रंट पार्ट है। तो अभी जो बैक वाला पार्ट है, जितना भी नेक हमने कट किया उसकी मार्किंग हमें यहाँ पर कर लेनी है और लेंथ में हमें इसे 2.5 इंच लेते हुए राउंड शेप देना है और इसे हमें कट कर लेना है। अब साइड से हम इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे। तो देखिए जो फ्रंट वाला पार्ट है उसका शोल्डर हमने सिक्स इंच लिया था क्योंकि यहाँ पर हमें इसे थोड़ा सा ओपन रखना है सेंटर से। जैसे कि हम बटन्स वगैरह लगाते हैं तो वो हम इसे नहीं लगाएँगे, हम इसे थोड़ा सा सेंटर से थोड़ा सा दूर रखेंगे। तो इस तरीके से हमने दोनों पार्ट को फोल्ड कर लिया है फ्रंट साइड से और अब हमें शोल्डर को स्टिच करना है। ये देखिए तो शोल्डर को हमने स्टिच कर लिया है। तो एक स्टिच हम बैक साइड से भी कर देते हैं ताकि फिनिशिंग आ जाएगी कॉलर में। यहाँ से हमें राउंड दे देना है और अब हमें यहाँ पर इसे मेज़र करना है कि कितने इंच की हमारी कॉलर आएगी। तो यहाँ पर देखिए आ रही है सिक्सटीन इंच के समथिंग। तो सिक्सटीन इंच हमें लेना है तो पेपर पेस्टिंग लिया, इसको डबल करते हुए स्टिच, सॉरी डबल करते हुए हमने रख लिया है। एट इंच पर मार्किंग की है हमने और यहाँ पे वन इंच पर यहाँ से हमें फोर इंच लेना है। यहाँ से हमें हल्का सा कर्व देना है और जो कॉलर है उसकी विड्थ वन इंच रखनी है हमें। तो इस तरह से वन वन इंच पे मार्किंग करते जाना है।
ये देखिए यहाँ से एट इंच तक हमने इस तरीके से इसको मेज़र कर लेना है कि ये कहाँ आ रहा है। वहीं पे हमें इसको इस तरीके से मार्किंग करते हुए हल्का सा राउंड देना है और इसे कट करना है। इसे जो हमारा मैन फैब्रिक है ना, उस पर हम इसे पेस्ट करेंगे रॉन्ग साइड पर। तो देखिए हमने इसे पेस्ट कर लिया है। यहाँ पर हम साइड से इसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरह से दूसरे वाले पार्ट को इस तरीके से रखेंगे, दूसरे वाले पार्ट के ऊपर। और यहाँ पर पेपर पेस्टिंग के साइड से हमें स्टिच कर लेना है। साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे और पूरी कॉलर पर हमें कट लगा लेना है। यहाँ से हाफ इंच रखना है हमें stitching के लिए, बाकी एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है। ये देखिए इस तरह से कट कर लिया, सेंटर पर हम कट करेंगे और जो हमारा बैक पार्ट है उस पर भी हमें कट लगा लेना है। तो उसको हमने इस तरीके से पलट लिया है और अब हम इसे नेक पर स्टिच करेंगे। तो इसे हमें रॉन्ग साइड पर रखते हुए स्टिच करना है, यानी कि उल्टे साइड पर इस तरीके से। और जो हमने हाफ इंच लिया था ना, वो हमने stitching के लिए लिया था, तो हाफ इंच का हमें यहाँ पर इस तरह से स्टिच करते जाना है। साइड से हम इसे इस तरीके से फिनिशिंग के साथ फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे और नीचे के साइड भी हमें इसी तरीके से स्टिच कर लेना है। ये देखिए तो इस तरह से हमने कॉलर को स्टिच कर लिया। अब ये जो stitching थी वो हमें स्टिच निकाल देनी है। अब यहाँ पे देखिए हमने ये लाइनिंग फैब्रिक की यहाँ पर मैंने क्रॉस में पट्टी कट की है, डबल करते हुए हमें आर्म होल पर इसे स्टिच कर लेना है। या आपके पास मैन फैब्रिक हो तो आप वो वाला फैब्रिक भी ले सकते हैं। पूरे ही आर्म होल पर कट लगाना है, एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसे कट कर लेना है। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है।
ये देखिए इस तरह से। तो ये देखिए सेंटर से इस तरीके से थोड़ी सी गैप रहने वाला है बीच में। साइड से हम इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए स्टिच कर ली है हमने इसे साइड से और अब इसको उल्टा करते हुए स्टिच करना है। साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करेंगे। अब यहाँ पे हमें फिटिंग लगानी है तो सेंटर से हमें चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है, यानी 8.5 इंच पर। यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। तो जो सेंटर में गैप है उसी के लिए हमने यहाँ पर शोल्डर, फ्रंट वाले शोल्डर को सिक्स इंच लिया था। तो आई होप आपको वो समझ में आ गया होगा। और अब यहाँ पर हमें फिटिंग लगा लेनी है। अब यहाँ पर ये हमारा फ्रिल वाला फैब्रिक है तो यहाँ से हमें इसे फोल्ड करना है। तो इसे हमें थ्री साइड से फोल्ड करना है। यहाँ से भी इसे फोल्ड करेंगे और हम इसे थोड़ा थोड़ा ही फोल्ड करेंगे, ज़्यादा फोल्ड नहीं करना है। तो देखिए यहाँ पर इसको फोल्ड कर लिया था। अब यहाँ पर हमें प्लेट्स डाल लेनी है। तो आपको जो प्लेट्स डालनी है वो आपके वेस्ट के अकॉर्डिंग डालनी है, क्योंकि जो वेस्ट थी हमारी वो ट्वेंटी एट इंच की थी। तो यहाँ पे हमें ट्वेंटी एट इंच की ही ये फ्रिल पूरी बनानी है और पूरे फैब्रिक पर इसी तरीके से प्लेट्स डालना है। ये देखिए तो फ्रिल हमने यहाँ पर बना ली है और इसको उसके अंदर इस तरीके से स्टिच कर लेना है। तो देखिए इसे स्टिच कर लिया है। एक स्टिच हम इसके ऊपर से करेंगे।
अब यहाँ पर हमें इसके ऊपर लेस लगा लेनी है। तो मैंने यहाँ पे मैचिंग की ही लेस ली है और जो हमने stitching की थी ना उसके ऊपर हमें इसे लगा लेना है। और यहाँ से भी हम इसे फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। ये देखिए, अब यहाँ पे हमें डोरी बनानी है। तो यहाँ पर प्लेन फैब्रिक की डोरी बनाएंगे। इसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए यहाँ पे जो फुट है उसका एक फुट लेना है और उतनी ही हमें stitching करनी है यहाँ पर, मतलब एक फुट के साइड से हमें स्टिच करना है। और जितनी भी लंबी आपको डोरी बनानी है उतना लंबा फैब्रिक लेना है आपको। साइड का जो एक्स्ट्रा साइड का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करेंगे। अब यहाँ पे हमने ये सुई धागा लिया है, इसमें फोर फोल्ड हमने धागा को लिया है और उसको इस तरीके से दूसरे साइड से निकाल देना है सुई को। और अब इसे देखिए नीचे के साइड से इस तरह से खींचते जाएंगे तो डोरी हमारी यहाँ पे बनती जाएगी। तो बहुत ही आसान है इसे बनाना। इसी तरीके से आप बनाएंगे तो आपकी डोरी बहुत अच्छे तरीके से बनेगी। ये देखिए इस तरह से खींचते जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे डोरी को बना लिया है हमने। इसी टाइप से एक डोरी और बना लेनी है। अब यहाँ पे देखिए सर्कल हमने इस कैप से कट किया है, इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और सेंटर से कट करेंगे। अब यहाँ पर हम नीचे के साइड से इसे फोल्ड नहीं कर रहे हैं तो हमें यहाँ पर ये इस तरह से हमें इसको यहाँ पर लगा देना है ताकि इसके जो रेशे हैं वो निकले ना। अगर आपके पास मशीन है तो आप उससे भी कर सकते हैं या आप इससे भी कर सकते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर हमें लटकन बनानी है तो इस तरीके से हम इसे रखेंगे और इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये हमारी लटकन बन गई है और इसके ऊपर हम थोड़ी दूरी पर एक लटकन और लगाएंगे।
इसके ऊपर हमें और लटकन लगा लेनी है। इसी तरीके से हम लटकन को लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पर टोटल पाँच सर्कल कट किए थे, उसकी मैंने यहाँ पर लटकन बना ली है। और अभी यहाँ पे हमें जो पेप्लम प्लेट्स वाला जो पेप्लम है वो हमने यहाँ पर ज्वाइन किया था ना, वहीं पर हमें इसे स्टिच करना है। दूसरा वाली जो लटकन है उसको भी हम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। तो देखिए सेंटर से हमारी jacket में इतना गैप आएगा और ये वाला फ्रेंड्स हमारी jacket बनकर कंप्लीट हो गई है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.